नमस्कार दोस्तों, डेट है आज की 10 जून 2022 और स्वागत है आपका एडिटोरियल डिस्कशन में। तीन इश्यूज आज हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे इंडिया पाकिस्तान टाइज से संबंधित। इसमें ना इंडस वाटर ट्रीटी पर फोकस किया गया है। दूसरा आर्टिकल हिंदू का ही इंडिया ईरान रिलेशंस से संबंधित। दोनों आईआर के आर्टिकल हैं तो एक पुवर्टी से संबंधित अलग से आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे मिंट का, बेसिक्स में उसमें रिवाइज करेंगे। डिस्कशन हम स्टार्ट करें उससे पहले एक एग्जाम्पल है जो आप एथिक्स में यूज कर सकते हो। एग्जाम्पल देखो काफी दुखद है। लखनऊ में एक लड़के ने ना अपनी माँ की हत्या कर दी गोली मार के। बच्चे का कहना है कि मेरी मदर जो है मुझे ऑनलाइन गेम्स नहीं खेलने देती थी जैसे पबजी, और इवन हत्या करने के बाद में दो दिनों तक उस 16 साल के लड़के ने अपनी माँ की बॉडी को ना छुपा के रखा। इवन 10 साल की एक छोटी बच्ची थी उसकी सिस्टर, उसको भी धमकाया कि अगर किसी को बताया तो तुम्हारा भी यही हाल कर दूंगा। तो एथिक्स में एक टॉपिक है role of family in inculcating the values. तो देखो ये जो एग्जाम्पल है ना इसका जिक्र आप कर सकते हो। आजकल ये जो इतना ज़्यादा डिजिटलाइजेशन आ गया है, इवन खिलौनों का कॉमर्शलाइजेशन हो गया है, मतलब बच्चे माँ बाप के साथ बहुत कम टाइम स्पेंड करते हैं क्योंकि एंटरटेनमेंट के इतने ज़्यादा सोर्स उपलब्ध हैं। एक वो भी टाइम था जब इतना कुछ था नहीं खेलने के लिए, बच्चे माँ बाप के साथ बहुत टाइम स्पेंड करते थे। माँ की कहानियाँ तो कितनी फेमस हैं, मतलब हम सुनते आए हैं कि माँ रात को कहानी सुनाती है, बच्चे को नींद आ जाती है। लेकिन आज के समय में ना इतना ज़्यादा कॉमर्शलाइजेशन हो गया है, माँ बाप समय बिता नहीं पाते बच्चों के साथ में और वैल्यूज इनकलकेशन का टाइम मिलता ही नहीं है। तो ये एग्जाम्पल आप इस्तेमाल कर सकते हो जब एथिक्स में आप इस टॉपिक के बारे में कुछ लिखो, role of family in inculcating the values. अब चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। First important article India Pakistan relations से संबंधित है। आप जीएस पेपर सेकंड के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो शुरुआत में हम बेसिक्स की बात करेंगे। इंडस वाटर ट्रीटी जो कि साइन हुई थी इंडिया और पाकिस्तान के बीच 1960 में, एग्रीमेंट साइन हुआ था कराची में। भारत की तरफ से उस समय प्रधानमंत्री नेहरू ने पार्टिसिपेट किया था साइन करते वक्त, और पाकिस्तान की तरफ से उनके जो प्रीमियर थे, प्रेसिडेंट थे अयूब खान, उन्होंने साइन किया था इस ट्रीटी पर। इस ट्रीटी में यह डिसाइड हुआ था ऊपर के ये जो तीन रिवर्स हैं, इंडस, झेलम और चिनाब, इनको यूज किया जाएगा पाकिस्तान के द्वारा। मतलब इनके जो ओवरऑल राइट्स हैं वो पाकिस्तान को मिलेंगे और नीचे की तीन नदियां सतलुज, रावी, ब्यास, इनको यूज करने से संबंधित राइट्स मिलेंगे इंडिया को। ये डिसाइड हुआ था। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि इंडस, झेलम और चिनाब के पानी को इंडिया हाथ भी नहीं लगाएगा। ट्रीटी में यह डिसाइड हुआ था कि कुछ पर्पजेज के लिए इन ऊपर वाली नदियों का पानी भी इंडिया इस्तेमाल कर सकता है, जैसे हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने के लिए, इरिगेशन के लिए। उसी प्रकार से पाकिस्तान को भी ये राइट्स मिले थे बट पाकिस्तान तो लोअर रिपेरियन स्टेट है ना मतलब नदियाँ इंडिया से पाकिस्तान में जा रही हैं तो इंडिया को तो वैसे भी दिक्कत नहीं है। आप कीजिए, नदी जब एक बार हमारे देश से निकल गई है तो आप कुछ भी कीजिए, हमें क्या लेना देना। लेकिन हाँ इंडिया के कंसर्न्स ये थे, जैसे इन नदियों से कुछ ड्रेन जाते हैं पाकिस्तान में, नाले, पाकिस्तान उनको ब्लॉक ना कर दे, पाकिस्तान नालों को ब्लॉक कर देगा तो फिर इंडिया में पानी इकट्ठा हो जाएगा, इंडिया में बहुत सारे जो खेत हैं वो बर्बाद हो जाएँगे। तो इसीलिए इन सभी प्रोविजंस को जगह दी गई थी इस इंडस वाटर ट्रीटी में और इसको ब्रोकर किया गया था, यानी मीडिएशन करवाया गया था वर्ल्ड बैंक के द्वारा। वैसे देखो 1960 से लेकर अभी तक इंडिया और पाकिस्तान के रिलेशंस में बहुत बार दरार आई है, लेकिन ये ट्रीटी अभी तक चल रही है। ट्रीटी में प्रोविजन ये है कि एक परमानेंट इंडस कमीशन इस्टेब्लिश किया जाएगा, जिसमें इंडिया की तरफ से कमिश्नर होंगे और पाकिस्तान की तरफ से भी कमिश्नर होंगे। ट्रीटी में यह भी प्रोविजन किया गया है कि समय-समय पर परमानेंट इंडस कमीशन की जो मीटिंग्स हैं वो होती रहेंगी, ताकि पानी के यूज से संबंधित जो इंफॉर्मेशन है वो आपस में शेयर होती रहे दोनों देशों के बीच में, और जो भी कंसर्न्स हैं उनको भी एड्रेस किया जा सके परमानेंट इंडस कमीशन की मीटिंग्स में, ये डिसाइड हुआ था। तो जैसा मैंने आपको बताया, बेशक रिश्ते खराब हों, लेकिन इस परमानेंट इंडस कमीशन की जो मीटिंग्स हैं वो समय-समय पर होती रहती हैं। अभी रिलेशंस ठंडे बस्ते में हैं, बावजूद इसके 30-31 मई को परमानेंट इंडस कमीशन की मीटिंग हुई थी और इस मीटिंग में पाकिस्तान की तरफ से कुछ कंसर्न्स रेज किए गए थे और इंडिया की तरफ से भी कंसर्न्स रेज किए गए। जैसे देखो, काफी समय से पाकिस्तान का एक कंसर्न ये है, इंडिया झेलम पर जो किशनगंगा हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी प्रोजेक्ट का निर्माण कर रहा है, मतलब झे-, झेलम की ट्रिब्यूटरी पर, और दूसरी तरफ चिनाब की ट्रिब्यूटरी पर भी एक रेटल हाइड्रो प्रोजेक्ट का निर्माण कर रहा है। ये ट्रीटी की ऑब्लिगेशंस के अगेंस्ट नहीं है, मतलब टेक्निकल डिजाइन जो है, जो ट्रीटी में दिया हुआ है उसके अगेंस्ट है, ऐसा पाकिस्तान का आरोप है। लेकिन इंडिया का यह कहना है, नहीं भैया, ट्रीटी में जो टेक्निकल डिजाइन अलाउ किया गया है ना हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट्स के लिए, उसी के कंप्लायंस से हम ये हाइड्रो, हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट्स का निर्माण कर रहे हैं। तो इसको लेके ना दोनों देशों के बीच काफी समय से डिफरेंसेस हैं, मतलब इन प्रोजेक्ट्स को लेके, किशनगंगा और रेटल दोनों हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट्स को लेके। इंडिया कह रहा था कि न्यूट्रल एक्सपर्ट की अपॉइंटमेंट आप कर दीजिए, मतलब वर्ल्ड बैंक को बोल रहा था, क्योंकि वर्ल्ड बैंक ने ये मीडिएट करवाई थी ना ट्रीटी, तो इंडिया बोल रहा था कि आप न्यूट्रल एक्सपर्ट को बुला लीजिए और देख लीजिए इंडिया जो हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट्स का निर्माण करवा रहा है वो ट्रीटी में अलाउड टेक्निकल डिजाइन के अंदर ही आता है, हमने ट्रीटी का वायलेशन नहीं किया है। जबकि पाकिस्तान ये बोल रहा था कि कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन से इस फैसले का समाधान निकलना चाहिए। तो वर्ल्ड बैंक ने ना दो सेपरेट सेपरेट प्रोसेस स्टार्ट कर दी।
मतलब कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन के चेयरमैन को भी अपॉइंट कर दिया इस इशू के लिए और एक न्यूट्रल एक्सपर्ट को भी अपॉइंट कर दिया। हालाँकि मेन जो डिफरेंसेस हैं उनको डिसाइड किया जाएगा न्यूट्रल एक्सपर्ट के द्वारा। कोई ऐसा एक्सपर्ट थर्ड कंट्री से है, मतलब ना इंडिया से है ना पाकिस्तान से है, वो इस फैसले का समाधान करेगा कि हाँ वास्तव में इंडिया के जो ये प्रोजेक्ट्स हैं ट्रीटी में अलाउड डिजाइन के अकॉर्डिंग ही है या फिर इंडिया के द्वारा ट्रीटी में जो प्रोविजंस लिखे हुए हैं, फॉर एग्जांपल इस हाइट से ज्यादा हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट का निर्माण नहीं कर सकता, तो इंडिया जो प्रोजेक्ट का निर्माण कर रहा है वो ज्यादा हाइट का कर रहा है, वो ऐसे टेक्निकल डिजाइन हैं जो ट्रीटी में अलाउड नहीं है। सब कुछ डिसाइड किया जाएगा न्यूट्रल एक्सपर्ट के द्वारा। हालाँकि पाकिस्तान की इज्जत रखने के लिए कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन के चेयरमैन को भी अपॉइंट कर दिया है। लेकिन राइटर कहते हैं आने वाले समय में ना इन इश्यूज को लेके थोड़े डिफरेंसेस है ना बढ़ेंगे, क्योंकि दो सेपरेट प्रोसेस स्टार्ट कर दी है वर्ल्ड बैंक ने, तो दोनों के कुछ कुछ फैसले आएँगे तो मामले का शायद समाधान ना निकले, मामला और उलझ जाए। और हाल ही में जो तीस इकतीस तारीख को, तीस इकतीस मई को मीटिंग्स ऑर्गेनाइज हुई ना, इसमें पाकिस्तान ने दो और हाइड्रो पावर प्लांट्स को लेके ऑब्जेक्शंस रेज कर दिए। ये है किश्तवाड़ डिस्ट्रिक्ट में चिनाब की ट्रिब्यूटरी पर, चिनाब की ट्रिब्यूटरी है मारुसुदार रिवर, इस पर दो हाइड्रो पावर प्लांट्स का कंस्ट्रक्शन चल रहा है, एक पकलडुल और दूसरा लोअर कलनई। इनको लेकर भी पाकिस्तान ने ऑब्जेक्शंस रेज कर दिए हैं। इंडिया ने पूरा भरोसा दिलाया है, हम ट्रीटी में जो चीजें अलाउड है ना, मतलब ट्रीटी में जो कहा गया है ये टेक्निकल डिजाइन का आप हाइड्रो पावर प्लांट इस्टेब्लिश कर सकते हो, उसी डिजाइन के साथ हम चलेंगे और आपके जो भी कंसर्न्स हैं उनको एड्रेस करेंगे। उसी प्रकार से इंडिया ने भी एक बात बोली कि आपने ना फाजिलका ड्रेन को ब्लॉक कर दिया है, जिसकी वजह से जहाँ पे आपने ब्लॉक किया है उससे पहले आसपास के रीजन में पूरा कंटामिनेशन हो गया है और जो सोइल की जो प्रोडक्टिविटी है वो कम हो रही है। तो पाकिस्तान ने भी इंडिया को भरोसा दिलाया कि हम भी इस कंसर्न को एड्रेस करने की कोशिश करेंगे। तो इसके बाद आर्टिकल में बोला जाता है, जिस प्रकार से देखो दोनों देशों ने एक दूसरे के कंसर्न्स को एड्रेस करने की बात कही वो काबिल तारीफ है। बेशक आगे क्या होगा वो भविष्य के गर्भ में है, लेकिन इतने रिलेशंस खराब होने के बावजूद, इतना कंफ्लिक्ट होने के बावजूद ये ट्रीटी अभी तक ठीक ठाक काम कर रही है। ये अपने आप में एक बढ़िया एग्जाम्पल है। एक बार यूएसए के राष्ट्रपति जो आइसनहोवर है ना, उन्होंने कहा था ये ट्रीटी एक ब्राइट स्पॉट है, ये मतलब इनस्टेबल होते वर्ल्ड में ये एक ब्राइट स्पॉट की तरह है कि किस प्रकार से दो देश जिनके रिलेशन अच्छे नहीं हैं वो भी कुछ इश्यूज को लेकर आपस में अच्छे से कोऑपरेट कर सकते हैं। राइटर कहते हैं देखो यही मॉडल दूसरे देशों के संदर्भ में भी फॉलो किया जा सकता है, जैसे इंडिया के ना दूसरे देशों के साथ भी इन चीजों को लेकर डिस्प्यूट है, जैसे इंडिया नेपाल के बीच डिस्प्यूट है बाउंड्री को लेके और कुछ पावर प्रोजेक्ट्स को लेके, तो जहाँ पर भी डिस्प्यूट है ना इंडिया का या फिर दूसरे देशों का भी, वहाँ पर भी ये मॉडल फॉलो किया जा सकता है जो इंडस वाटर ट्रीटी का है। इवन इंडिया और पाकिस्तान इस ट्रीटी से सीख लेते हुए दूसरे इश्यूज को लेकर भी कोऑपरेट कर सकते हैं, जैसे रिवर्स की जॉइंट स्टडी की जा सकती है और क्लाइमेट चेंज का क्या असर पड़ रहा है रिवर्स के पानी पर, इसको भी जॉइंटली स्टडी किया जा सकता है ताकि फर्दर दोनों देश मिल के प्रयास कर सकें पानी को कंजर्व करने के लिए। तो ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया इंडस वाटर ट्रीटी से संबंधित। चलते हैं आगे। इसके बाद देखो अगला जो आर्टिकल है वो पुवर्टी एस्टिमेशन से संबंधित है। इससे पहले कि हम पुवर्टी एस्टिमेशन से संबंधित आर्टिकल डिस्कस करें, आप थोड़ा बेसिक्स रिवाइज कर लीजिए। सबसे पहले आप पुवर्टी की डेफिनेशन बताइए। डेफिनेशन देखो काफी ज्यादा जरूरी है। यूपीएससी अगर पुवर्टी के ऊपर क्वेश्चन पूछती है तो डेफिनेशन आपको याद होनी चाहिए। वहां पे डेफिनेशन आप बनाने लगोगे काफी सारा टाइम वेस्ट हो जाएगा, इसलिए डेफिनेशन जरूरी चीजों की आप पहले से याद करके जाइए। पुवर्टी की डेफिनेशन स्कूलों में हम पढ़ते थे। पुवर्टी एक ऐसी कंडीशन है जिसमें कोई पर्सन लाइफ जीने के लिए अपनी बेसिक जरूरतों को पूरा नहीं कर पाता। एसेंस वही है, इस प्रकार की डेफिनेशन आप लिख सकते हो। पुवर्टी एक ऐसी स्टेट है या फिर कंडीशन है जिसमें पर्सन के पास या फिर इंडिविजुअल के पास इतने फाइनेंशियल रिसोर्सेज नहीं होते या फिर इतनी चीजें नहीं होती कि वो मिनिमम स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ के साथ लाइफ जी सके। अब देखो एक इंपॉर्टेंट बात यहां पर, जो ये टर्म है मिनिमम स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ, ये हर एक सोसाइटी के लिए अलग-अलग होता है। जैसे हो सकता है इंडिया में ये कहा जाए कि अगर कोई पर्सन एक दिन में पचास रुपए कमाता है तो वो गरीब नहीं है। चाइना में ये आंकड़ा अलग हो सकता है, यूएसए में अलग हो सकता है। तो मिनिमम स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ जो है वो अलग-अलग होगा अलग-अलग सोसाइटी में। इसीलिए डेफिनेशन के साथ आप ये भी ऐड कर दीजिए, minimum standard of life and wellbeing that is considered acceptable in society. हर एक सोसाइटी में मिनिमम स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ अलग-अलग एक्सेप्टेड होगा, तो इसलिए ये लाइन लास्ट की आप जरूर ऐड कीजिए। कंप्लीट डेफिनेशन हमारी हो जाएगी पुवर्टी की। पुवर्टी देखो अब दो तरह की होती है, एब्सोल्यूट पुवर्टी और रिलेटिव पुवर्टी। एब्सोल्यूट पुवर्टी का क्या मतलब है? आप एक बात बताइए, लाइफ की बेसिक आवश्यकताएं क्या होती हैं? लाइफ की बेसिक आवश्यकताएं होती हैं सबसे पहले फूड, क्लोथिंग, शेल्टर, शेल्टर मतलब रहने के लिए घर, न्यूट्रिशन, ये सब जो चीजें होती हैं वो किसी भी इंडिविजुअल की बेसिक जरूरतें होती हैं। सीधा सीधा अगर मैं आपको एब्सोल्यूट पॉवर्टी की डेफिनेशन बताऊं, किसी पर्सन की इनकम इतनी नहीं है कि वो अपनी लाइफ की बेसिक जरूरतों को पूरा कर सके, तो सरकार क्या करती है, इन बेसिक जरूरतों को देखते हुए, यानी फूड, हाउसिंग, शेल्टर, क्लोथिंग, इन सबको देखते हुए एक लाइन ड्रा कर देती है। मान लीजिए हजार रुपए, सरकार ने ये लाइन कैसे डिसाइड की? सरकार ने ये लाइन ऐसे डिसाइड की कि अगर किसी की इनकम हजार रुपए से ऊपर है तो वो अपनी सारी बेसिक जरूरतें, for example housing, food, shelter, इन सबको पूरा कर सकता है। लेकिन अगर कोई पर्सन हजार रुपए से कम कमाता है एक महीने में तो वो अपनी इन जरूरतों को पूरा नहीं कर सकता, इसका मतलब वो गरीब है। तो ये डेफिनेशन है एब्सोल्यूट पॉवर्टी की। सरकार ने एक लाइन ड्रा कर दी, इतनी इनकम होनी चाहिए बेसिक जरूरतों को पूरा करने के लिए। अगर इस इनकम से नीचे कोई आता है तो वो गरीब है, अगर इस इनकम से ऊपर कोई आता है तो वो गरीब नहीं है। तो ये कंसेप्ट हुआ एब्सोल्यूट पॉवर्टी का। लेकिन अब आप ध्यान से सुनिएगा, रिलेटिव पॉवर्टी का कंसेप्ट थोड़ा अलग है। मान लीजिए यूएसए में पाँच पर्सन्स हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच। पहले पर्सन की एक महीने की इनकम है दस हजार डॉलर, दूसरे पर्सन की महीने की इनकम है नौ हजार डॉलर, तीसरे की इनकम है महीने की बारह हजार डॉलर और चौथे की है पंद्रह हजार डॉलर, लेकिन पांचवें की है दो हजार डॉलर। आपने एक चीज यहां पे नोटिस की होगी, पांचवें पर्सन की जो इनकम है बाकी चार पर्सन्स की इनकम के अपेक्षाकृत काफी कम है, दो हजार डॉलर पर मंथ। वैसे देखो दो हजार डॉलर में सारी आवश्यकताएं पूरी हो जाती हैं, मतलब लाइफ जीने के लिए जिन भी चीजों की आवश्यकता है दो हजार डॉलर में वो सारी आवश्यकताएं पूरी हो जाती हैं। लेकिन जिस सोसाइटी में ये पाँच पर्सन्स रहते हैं उस सोसाइटी का जो मिनिमम स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ है उसके लिए एक महीने में इनकम कम से कम पाँच हजार डॉलर होनी चाहिए, क्योंकि जिस सोसाइटी में ये पाँच पर्सन्स रहते हैं उस सोसाइटी के कल्चर के हिसाब से एसी होना जरूरी है, घर में कार होना जरूरी है, लैपटॉप होना जरूरी है, मतलब ये सब चीजें होना इस सोसाइटी का मिनिमम स्टैंडर्ड है। अब पांचवा पर्सन दो हजार डॉलर जिसकी इनकम है वो ये सब चीजें अफोर्ड नहीं कर सकता, वो कार नहीं कर सकता, वो लैपटॉप अफोर्ड नहीं कर सकता, ये सब चीजें अफोर्ड नहीं कर सकता। लेकिन जो बेसिक लाइफ की बुनियादी चीजें हैं जैसे शेल्टर, क्लोथिंग, फूड, इन सबको अफोर्ड कर पाता है पांचवा पर्सन। तो इसका मतलब ये पांचवा पर्सन रिलेटिव पुअर है। वैसे वो पर्सन एब्सोल्यूट गरीब नहीं है, एब्सोल्यूट गरीब तो तब होता ना जब लाइफ की बेसिक आवश्यकताएँ भी पूरी नहीं कर पाता, रोटी कपड़ा और मकान। लेकिन पांचवा जो पर्सन है बेसिक आवश्यकताएँ पूरी कर पा रहा है, लेकिन बाकी समाज से अगर हम कंपेयर करें, बाकी चार पर्सन से हम कंपेयर करें, समाज के मिनिमम स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ से हम कंपेयर करें तो वो पर्सन गरीब है, रिलेटिवली गरीब है। तो ये पुवर्टी है रिलेटिव पुवर्टी।
समझ गए आप कंसेप्ट क्या है एब्सोल्यूट पॉवर्टी का और रिलेटिव पॉवर्टी का। रिलेटिव पॉवर्टी देखो काइंड ऑफ यूनिवर्सल है, हर एक देश में है रिलेटिव पॉवर्टी। अब मान लीजिए एक सोसाइटी में 10 लोग हैं, बाकी 9 की एक साल में इनकम 1 करोड़ डॉलर के आसपास है और 10वें पर्सन की एनुअल इनकम एक साल में 1 लाख डॉलर के आसपास है। अब देखो एक, एक लाख डॉलर भी बहुत ज्यादा है, लेकिन बाकी 9 पर्सन्स के अपेक्षा कर तो उसकी इनकम काफी कम है ना। तो 1 लाख डॉलर एक साल की इनकम होने के बावजूद वो रिलेटिव पुअर है। इसलिए रिलेटिव पुअर्टी यूनिवर्सल है, हर एक देश में एग्जिस्ट करती है, और जो एब्सोल्यूट पुअर्टी है वो किसी देश में हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती है। रिलेटिव पॉवर्टी देखो इनइक्वालिटीज की वजह से होती है, असमानताओं की वजह से। कोई जरूरी नहीं कि जिसकी पर्सन, जिसकी इनकम कम है वो गरीब है, बस ये है कि उसकी इनकम बाकी लोगों की अपेक्षाकृत कम है, यानी इनइक्वालिटीज हैं इनकम में, असमानताएँ हैं इनकम में। तो इसी वजह से रिलेटिव पॉवर्टी को इरेडिकेट करना यानी खत्म करना मुश्किल होता है, जबकि एब्सोल्यूट पॉवर्टी को अपेक्षाकृत खत्म करना आसान होता है। नेक्स्ट देखो, हम पॉवर्टी के मेजरमेंट के बारे में डिस्कस करें उससे पहले मैं आपको बताता हूं, जब भी आपको पॉवर्टी से संबंधित कुछ लिखना हो तो आप कई सारी डायमेंशंस कंसीडर कीजिएगा। रोटी कपड़ा मकान तो है ही, यानी फूड, हाउसिंग, क्लोथिंग, ये सब चीजें तो हैं ही। दूसरी डायमेंशंस आप पॉवर्टी से संबंधित ऐड करोगे, malnutrition, low income, illness, living conditions, unemployment, illiteracy, education illiteracy, एक, एक जैसे पॉइंट्स हैं, ये आप लिख सकते हो। तो ये सारी डायमेंशंस आप जरूर ऐड कीजिएगा जब पॉवर्टी के बारे में आपको कुछ लिखना हो। हम मेजरमेंट ऑफ पॉवर्टी डिस्कस करें, यानी पॉवर्टी को कैसे मेजर किया जाता है, लाइन क्या है, उससे पहले एक और कंसेप्ट मैं आपको करवाना चाहता हूं। पॉवर्टी के काजेज क्या हैं, यानी पॉवर्टी होती क्यों है, गरीबी किस कारणवश आती है। पहले देखो हम कुछ थ्योरीज की बात करेंगे कि पॉवर्टी क्यों आती है, उसके बाद हम इंडिया के संदर्भ में कुछ स्पेसिफिक रीजंस की बात करेंगे। जैसे अनएम्प्लॉयमेंट एक रीजन है पॉवर्टी का, लेकिन ये स्पेसिफिक रीजन है। पहले हम बात करेंगे थ्योरीज की, क्या थ्योरीज दी गई हैं वेरियस थिंकर्स के द्वारा पॉवर्टी के लिए। सबसे पहली थ्योरी तो देखो ये है जो पुराने समय में दी जाती थी, अगर कोई गरीब है तो अपने पिछले जन्म के कर्मों की वजह से गरीब है। किसी ने पिछले जन्म में पाप किए होंगे जिसकी सजा उसे इस जन्म में मिली है, यानी वो इस जन्म में गरीब है। पुराने समय में दी जाती थी ये थ्योरी, आज के समय में टोटली इररिलेवेंट है। आज के समय में देखो सबसे पहली जो थ्योरी है वो है क्लासिकल थ्योरी। क्लासिकल थ्योरी में कहा जाता है अगर कोई पर्सन गरीब है तो उसके लिए वो खुद ही रिस्पॉन्सिबल है। अगर कोई पर्सन गरीब है तो वो अपनी इनएफिशिएंसी के कारण गरीब है, वो आलसी है, लेजी है, वो कुछ करना नहीं चाहता, तभी वो गरीब है। लेकिन देखो कुछ सोशियोलॉजिस्ट इस थ्योरी को मानते नहीं हैं। सोशियोलॉजिस्ट कहते हैं गरीबी आती है वेज डिस्ट्रीब्यूशन और डिवीजन ऑफ लेबर की वजह से। जैसे डॉक्टर स्किल्ड होता है, डॉक्टर की सैलरी काफ़ी ज़्यादा होती है, वेजेस काफ़ी ज़्यादा होते हैं डॉक्टर के। उसके बाद आप नर्स का एग्जाम्पल ले सकते हो। नर्स सेमी स्किल्ड होती है तो डॉक्टर की अपेक्षाकृत नर्स की जो वेजेस हैं वो कम होते हैं थोड़े। और सबसे लास्ट में वार्ड बॉय, वार्ड बॉय तो आप कह सकते हो एक प्रकार से अनस्किल्ड होता है, सबसे कम वेजेस होते हैं वार्ड बॉय के। अब इस एग्जाम्पल में आपने देखा जो पर्सन अनस्किल्ड है उसके वेजेस सबसे ज्यादा कम है। तो सोशलिस्ट, सोशलिस्ट ये कहते हैं, देखो इंडिविजुअल को अगर आप स्किल दोगे तो वो गरीब थोड़ी ना होगा। आप ये कैसे कह सकते हो कि इंडिविजुअल लेजी है, इनएफिशिएंट है, इनइफेक्टिव है, इसलिए वो गरीब है। मतलब है कि उस पर्सन के पास स्किल्स नहीं है। अगर आप उसको स्किल दोगे तो वो गरीबी रेखा से ऊपर आ जाएगा। तो आप कैसे कह सकते हो कि इंडिविजुअल अपनी गरीबी के लिए खुद ही रिस्पॉन्सिबल है? समझ गए? यानी एसेंस ये निकलता है, क्लासिकल थ्योरी कहती है कि कोई पर्सन अपनी गरीबी के लिए खुद रिस्पॉन्सिबल है, लेकिन सोशियोलॉजिस्ट इस थ्योरी का विरोध करते हैं। वो कहते हैं इंडिविजुअल को अपॉर्चुनिटी नहीं मिली, उसको स्किल्स नहीं हासिल हुई, इसलिए वो पर्सन गरीब है। तीसरा है कल्चर या फिर सब कल्चर ऑफ पॉवर्टी। इस कंसेप्ट के अनुसार देखो, जो लोग गरीब हैं यानी पुअर हैं, गरीबी में रहते रहते उनका रहन सहन, उनका बिहेवियर इस प्रकार से डेवलप हो गया है, यानी उनका कल्चर इस प्रकार का बन गया है। अगर कल को परिस्थितियां चेंज होती हैं, सर्कमस्टांसेस अच्छी होती हैं या फिर इकोनॉमिक चेंजेस अच्छे आते हैं, तो भी वो गरीबी रेखा से ऊपर नहीं आएंगे। इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है कल्चर ऑफ पॉवर्टी। फिर से बोलता हूं, मान लीजिए आज देश में अनएम्प्लॉयमेंट है, अपॉर्चुनिटीज ज्यादा नहीं है, सर्कमस्टांसेस अच्छी नहीं है, इकोनॉमिक सिचुएशन अच्छी नहीं है, तो कोई पर्सन एबीसी गरीबी रेखा से नीचे आता है। अब देखो, गरीबी में रहते रहते उसकी आदतें, उसका रहन सहन, उसका बिहेवियर इस प्रकार का डेवलप हो गया है, यानी पॉवर्टी का एक कल्चर डेवलप हो गया है। कल को अगर सर्कमस्टांसेस अच्छी होती हैं, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज अच्छी हैं, इकोनॉमिक सिचुएशन इंप्रूव होती है, तब भी वो पर्सन गरीबी की रेखा से ऊपर नहीं आएगा, क्योंकि वो उसने गरीबी का कल्चर जो डेवलप कर लिया था उसी कल्चर के हिसाब से वो जी रहा है। उसका बिहेवियर भी पुराने कल्चर के हिसाब से ही है, गरीबी के कल्चर के हिसाब से, उसकी वैल्यूज भी गरीबी के कल्चर के हिसाब से ही हैं। तो ये एक कंसेप्ट है कल्चर और सब culture of poverty. Next theory है पॉवर्टी की सोशल स्ट्रक्चर। इस थ्योरी के अनुसार देखो, अगर सोशल स्ट्रक्चर किसी देश में ऐसा है कि उस देश में एजुकेशनल अटेनमेंट कम है, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज कम है, अनएम्प्लॉयमेंट काफ़ी ज़्यादा है, हेल्थ इंडिकेटर्स अच्छे नहीं परफॉर्म कर रहे हैं, तो ऐसी सिचुएशन में संभावना ज़्यादा है गरीबी की। यानी सोशल स्ट्रक्चर रिस्पॉन्सिबल है गरीबी के लिए, ना कि इंडिविजुअल, इस थ्योरी के अनुसार। तो ये हमने पॉवर्टी के लिए रिस्पॉन्सिबल कुछ थ्योरीज की बात की। तो इस प्रकार से हमने बेसिक्स तो डिस्कस कर लिए। अब बात करते हैं आज के आर्टिकल की। देखो, आज का जो आर्टिकल है ना, वो पॉवर्टी के एस्टिमेशन से संबंधित है। हाल ही में आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक से जुड़े ऑथर्स ने ना इंडिया में पॉवर्टी रिडक्शन के मामले में अलग-अलग डेटा प्रेजेंट किया। जैसे centre for monitoring Indian economy Consumer pyramid household survey के आधार पर WHO के एक पेपर ने कहा कि इंडिया में जो एक्सट्रीम पॉवर्टी है ना, कम हुई है बाय 12.3 परसेंट। इंडिया में एक्सट्रीम पॉवर्टी थी 2011 में 22.5 परसेंट और 2019 में घट के हो गई है 10.2 परसेंट। तो इसके कंपैरिजन में consumer expenditure survey and other data sets के आधार पर आईएमएफ के एक पेपर ने कहा कि इंडिया में जो एक्सट्रीम पॉवर्टी है 2011 में 10.8 परसेंट थी और घट के रह गई है 2019 में सिर्फ़ 1.3 परसेंट, यानी ऑलमोस्ट खत्म हो गई है। अब देखो आर्टिकल में कहा जाता है पॉवर्टी एस्टिमेट के एक्यूरेट होने से क्या इंपॉर्टेंस है, मतलब क्यों पॉवर्टी का जो एस्टिमेशन है वो एक्यूरेट होना चाहिए। अगर देखो हमें सही ढंग से पता है पॉवर्टी कितनी है तो हम इंटरजनरेशनल साइकिल ऑफ़ पॉवर्टी जो है इसे एड्रेस कर सकते हैं। जैसे पेरेंट्स गरीब हैं, उनके बच्चे गरीब, फिर उनके बच्चे गरीब, ये जनरेशनल जो साइकिल चल रहा है पॉवर्टी का उसे खत्म किया जा सकता है जब एक्यूरेट एस्टिमेशन हो पॉवर्टी का। उसके बाद सरकार को जब ये पता होगा कौन से रीजन में कितनी पॉवर्टी है, सरकार उसी हिसाब से टारगेट पॉलिसी जो है वो लॉन्च कर सकती है। सरकार को जब ये पता होगा कि कौन से सेक्शन में पॉवर्टी है, वुमेन में है, डिफरेंटली एबल्ड सेक्शंस में है, तो फिर उसी के हिसाब से सरकार पॉलिसी लॉन्च कर सकती है। इंक्लूसिव ग्रोथ सरकार ला सकती है, मतलब जो इनइक्वालिटीज हैं समाज में उसे दूर करने का प्रयास कर सकती है और देश के सभी सिटीजन्स को जो बेसिक ह्यूमन राइट्स हैं, जैसे एजुकेशन का अधिकार, हेल्थ का अधिकार, ये सब प्रोवाइड करने की कोशिश सरकार कर सकती है। तो पॉइंट्स जो हैं वो नॉर्मल हैं, मतलब यूँ कह सकते हो कि पॉइंट खींच दिए हैं, असल में ओवरऑल जो पॉइंट निकलते हैं वो तीन चार ही निकलते हैं। और और देखिए सोशो इकोनॉमिक जो डिस्क्रिमिनेशन होता है कम्युनिटीज़ के अंदर भी और विभिन्न कम्युनिटीज़ के साथ भी, उसे दूर करने का सरकार प्रयास कर सकती है अगर पॉवर्टी का करेक्ट एस्टिमेशन हो सरकार के पास में। सबसे लास्ट में एक अलग सा पॉइंट है टाइम पॉवर्टी। टाइम पॉवर्टी मतलब ऐसी सिचुएशन जब आपके पास अपने आप के लिए टाइम नहीं होता। तो जब आपके पास अपने आप के लिए टाइम नहीं होता तो हेल्थ पे अनुकूल असर नहीं पड़ता, मतलब नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता है, मेंटल स्ट्रेस ज़्यादा पड़ता है, आप खराब चॉइसेस करते हो, तो ये भी एक प्रकार की पॉवर्टी है, टाइम पॉवर्टी। चैलेंजेस क्या हैं पॉवर्टी एस्टिमेशन में? सबसे पहले अवेलेबिलिटी ऑफ डेटा। देखो पॉवर्टी एस्टिमेशन में ना बहुत सारे इंडिकेटर्स का इस्तेमाल होता है, जैसे मल्टी पॉवर्टी इंडेक्स हैं, इसमें 10 इंडिकेटर्स होते हैं, जैसे इलेक्ट्रिसिटी है, घर की अवेलेबिलिटी है, तो हर एक इंडिकेटर से संबंधित ना प्रॉपर डेटा अवेलेबल नहीं होता। तो कई बार तो डेटा के अभाव की वजह से कम ही पैरामीटर्स के आधार पर पॉवर्टी का जो एस्टिमेशन है वो लगा लिया जाता है और जो इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स हैं वो छूट जाते हैं। नेक्स्ट है इकोनॉमिस्ट बायस। कई बार देखो जो इकोनॉमिस्ट पॉवर्टी पता लगाने की कोशिश कर रहे हैं ना, उनके अंदर भी एक बायस होता है।
किसके लिए वो डेटा इकट्ठा कर रहे हैं। जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूं, मान लीजिए इकोनॉमिस्ट की जो आइडियोलॉजी है वो सरकार की आइडियोलॉजी से मिलती है, तो वो जानबूझ के ऐसा डेटा रखेंगे जनता के सामने जिससे पता लगता हो कि हाँ इस सरकार ने अच्छा काम किया और पॉवर्टी कम हुई है। नेक्स्ट, डेटा लैग। जैसे देखो कंज्यूमर एक्सपेंडिचर सर्वे है, इसके आधार पर पॉवर्टी संबंधी डेटा इकट्ठा किया जाता है। 2017-18 का डेटा तो सरकार ने अभी तक रिलीज किया ही नहीं, सरकार ने कहा था कि इसमें कमियां हैं, तो पुराने डेटा के आधार पर पॉवर्टी एस्टिमेशन लगाया गया और पुराना डेटा जो है वो और पांच साल पुराना है। तो 2022 में आप पॉवर्टी का एस्टिमेशन दे रहे हो 10 साल पुराना डेटा के आधार पर, तो डेटा लैग है, पुराने डेटा के आधार पर पॉवर्टी एस्टिमेशन का पता लगाया गया है। इसके बाद लास्ट के दो पॉइंट्स ये कहते हैं, देखो हमारा देश जो है ना बहुत ज़्यादा डाइवर्स कंट्री है, न जाने कितने अलग अलग सेक्शंस के लोग हमारे देश में रहते हैं, तो सबके लिए वेलबींग की एक डेफिनेशन नहीं हो सकती। वेलबींग की जो बेसिक डेफिनेशन है वो अलग अलग हो सकती है अलग अलग सेक्शंस के लिए। तो पैरामीटर्स का चुनाव करना कि किन पैरामीटर्स के आधार पर पॉवर्टी का पता लगाया जाए वो भी अपने आप में एक चुनौती है। तो ये चैलेंजेस आते हैं पॉवर्टी एस्टिमेशन में। तो ये हमने आर्टिकल डिस्कस किया। कंक्लूजन क्या हो सकता है? आर्टिकल में तो दिया नहीं इसका कंक्लूजन। कंक्लूजन इसका ये हो सकता है कि अब तो देखो नई नई टेक्नोलॉजी आ गई है, तो नई नई टेक्नोलॉजीज के आधार पर, मतलब एडवांस्ड टेक्नोलॉजीज के आधार पर सरकार को पॉवर्टी एस्टिमेशन लगाना चाहिए और स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन होनी चाहिए कि इस रीजन में ये सेक्शन जो है वो गरीब है, और फिर बाद में ताकि जैसे पहले में हमने डिस्कस किया उसी के हिसाब से टारगेटेड अप्रोच अपनाई जा सके पॉवर्टी को खत्म करने के लिए। मतलब कंक्लूजन में आप टेक्नोलॉजी की डायमेंशन ऐड कर सकते हो, पॉवर्टी एस्टिमेशन में टेक्नोलॉजी का उपयोग जरूरी है। चलते हैं आगे। अगला जो आर्टिकल है वो देखो इंडिया ईरान रिलेशंस से संबंधित है। कंटेक्स्ट देखो ये है, आप जीएस पेपर टू के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। और कंटेक्स्ट देखो ये है, ईरान के विदेश मंत्री हुसैन अमीर अब्दुल्लाहियान ये भारत की यात्रा पर आए। ये विजिट देखो इसलिए भी इंपॉर्टेंट थी क्योंकि प्रोफेट मोहम्मद के ऊपर टिप्पणी से जो कंट्रोवर्सी जनरेट हुई है, जिसको अरब कंट्रीज ने जिसका काफी ज्यादा विरोध किया, और ओपेक नहीं, ओपेक नहीं, ओपेक तो वो तेल वाली ऑर्गेनाइजेशन है, ऑर्गेनाइजेशन फॉर इस्लामिक कोऑपरेशन यानी ओआईसी, ओआईसी ने भी इस कंट्रोवर्सी पर इंडिया को क्रिटिसाइज किया है। तो ये पहली बार है कि ओआईसी के कोई मेंबर कंट्री का विदेश मंत्री इंडिया की यात्रा पर आया इस कंट्रोवर्सी के जनरेट होने के बाद में। देखो वैसे इंडिया और ईरान के जो रिलेशंस हैं वो कुछ समय से ठंडे बस्ते में हैं, क्योंकि यूएसए ने ना सैंक्शंस लगाए हुए हैं ईरान के ऊपर। पहले इंडिया ईरान से अच्छा खासा तेल इंपोर्ट किया करता था, लेकिन जब से यूएसए ने सैंक्शंस लगाए इंडिया ने तेल इंपोर्ट करना बहुत कम कर दिया। अब नेग्लिजिबल तेल इंपोर्ट इंडिया करता है। हमने वो आर्टिकल डिस्कस किया था ना, वाई गल्फ कंट्रीज मैटर, उसमें भी हमने ये चीज डिस्कस की थी कि ईरान से अब ऑयल इंपोर्ट काफी कम है।
दूसरा, चाबहार पोर्ट इंडिया ने डेवलप तो किया ईरान में, ताकि सेंट्रल एशिया से कनेक्टिविटी को इंक्रीज किया जा सके। इसके साथ साथ अफगानिस्तान में भी ट्रेड को बूस्ट किया जा सके, लेकिन तालिबान का कब्जा हो गया अफगानिस्तान की सत्ता पर, तो अब सामान जो है वो चाबहार पोर्ट के थ्रू नहीं जा पा रहा है। वैसे इसके अलावा चाबहार पोर्ट से रेल लिंक भी इंडिया ने डेवलप करने की बात कही थी, लेकिन वो अभी तक डेवलप नहीं हो पाया है, मतलब वो प्रोजेक्ट भी अभी तक तेजी से नहीं चल रहा है। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जिसकी वजह से इंडिया और ईरान के बीच में जो रिश्ते हैं थोड़े ठंडे बस्ते में थे, लेकिन ये जो विजिट है उसने इंडिया और ईरान के बीच में रिलेशंस को एक एनर्जी प्रोवाइड की है, क्योंकि ये विजिट ऐसे समय पर आई है जहां इंडिया इस कंट्रोवर्सी से जूझ रहा था प्रोफेट मोहम्मद के ऊपर टिप्पणी से संबंधित। तो इंडिया ने उस कंट्रोवर्सी को ठंडा करने की कोशिश की कि देखो ईरान हमारे साथ है इस कंट्रोवर्सी के ऊपर। दूसरी तरफ IAEA के जो बोर्ड ऑफ गवर्नर्स हैं वो वियना में मिल रहे हैं ताकि ईरान का जो न्यूक्लियर प्रोग्राम है उसके बारे में क्या करना है, कैसे एक्शन लेना है, उस पर डिसाइड किया जा सके। तो ईरान भी दिखाने की कोशिश करेगा कि देखो एक पावरफुल कंट्री हमारे साथ है इस इश्यू पर। तो दोनों देशों के लिए ये जो ईरान के विदेश मंत्री की जो विजिट थी वो अहम है। इसके बाद राइटर कहते हैं देखो रिश्तों को ना फिर से रीसेट करने की आवश्यकता है इंडिया और ईरान के बीच में। सबसे पहली चीज, हमारे विदेश मंत्री ने जो एक टिप्पणी की ना कि यूएस और यूरोप को ईरान और वेनेजुएला के तेल को इंटरनेशनल ट्रेड में ओपन कर देना चाहिए। अभी ईरान और वेनेजुएला के ऊपर सैंक्शंस लगाए हुए हैं ना, तो इंडिया का यह कहना है कि भैया तुम बोलते हो कि रशिया से भी ना परचेज करो, ईरान से भी ना परचेज करो, वेनेजुएला भी, वेनेजुएला से भी ना परचेज करो, तो हम परचेज कहां से करें? ये दिक्कत है ना। अगर आप चाहते हो कि हम रशिया से ना परचेज करें तो फिर आप ईरान और वेनेजुएला से परचेज करने दीजिए, किसी से तो परचेज करने दीजिए ना। हम लाएंगे कहां से तेल अगर आप इस प्रकार से सबके ऊपर ही सैंक्शंस लगा दोगे तो। तो इंडिया को अब कोशिश करनी चाहिए कि ईरान से ऑयल का जो इंपोर्ट है फिर से स्टार्ट किया जाए। दूसरा, जो चाबहार पोर्ट है जिसका फुल यूटिलाइजेशन अभी नहीं हो रहा है, चाबहार रेल प्रोजेक्ट भी जैसा हमने डिस्कस किया ठंडे बस्ते में है, इवन ट्रेड पोटेंशियल काफी ज्यादा है इंडिया ईरान के बीच, मतलब तेल से अलावा भी काफी ट्रेड पोटेंशियल है, तो इसको भी पूरी तरह से यूटिलाइज करना जरूरी है। चाबहार रेल प्रोजेक्ट जो है इस पर तेजी से काम करना जरूरी है, चाबहार पोर्ट का फुल यूटिलाइजेशन होना चाहिए। तो ये तो वो स्टेप्स हैं जो लिए जा सकते हैं रिलेशंस को फिर से रीसेट करने के लिए, यानी इंप्रूव करने के लिए। लेकिन देखो कुछ चुनौतियां भी हैं। चुनौतियां ये हैं, यूएई में ना कुछ समय पहले एक ऑयल फैसिलिटी पर ड्रोन अटैक हुआ था। आरोप है कि वो हौथी रिबल्स ने करवाया था जो येमेन में एक्टिव हैं, और उन हौथी रिबल्स को सपोर्ट किया जाता है ईरान के द्वारा। तो वेस्ट एशिया में ना एक एक्सिस इमर्ज होकर आ रहा है, इजराइल, इंडिया, यूएई, यूएस। इसे वेस्ट क्वाड का भी नाम दिया गया है, मतलब वेस्ट एशिया क्वाड। तो कुछ एक्सपर्ट्स के द्वारा बोला गया कि ये जो इनिशिएटिव है ना ये एंटी ईरान है। तो ईरान कैसे लेता है इंडिया को कि इंडिया इस इनिशिएटिव में शामिल है, वो भी देखने वाली बात होगी।
ये कंसर्न है। तो इंडिया को ईरान के जो भी कंसर्न है उनको एड्रेस करने की कोशिश करनी चाहिए और ये एक अच्छी शुरुआत है ईरान के विदेश मंत्री की इंडिया विजिट। तो हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया इंडिया ईरान रिलेशंस के बारे में। तो ये थी हमारी आज की डिस्कशन। आज हमने तीन इश्यूज को डिटेल से डिस्कस किया। फिलहाल इस डिस्कशन में इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.